नमस्कार दोस्तो, समार्ट कांटिंग आरसनार के यूटूब चैनल पर आप सभी का सवागत है तो दोस्तो आज के टाइम में एक टेली यूजर दवारा इंटरनेट पे सबसे ज़्यादा जो वर्ड सर्च किया जा रहा है वो यही है भी टेली प्राइम सोफ्टवेर का सेटप कैसे डाउनलोड करें या टेली प्राइम सोफ्टवेर का डेमो किस तरीके से इंस्टोल करें यानकि टेली प्राइम के सेटप को लेके काफी सारी वर्डिंग है जो सर्च की जा रही है तो दोस्तों आपने देखा होगा YouTube पे टेली Prime से software से related काफी सारी वीडियो जो बन चुकी है तो दोस्तों वो केवल testing ही demo है वो कोई original setup नहीं है जिस पे हम original work भी start कर सकें वो केवल हमारी practice के लिए एक setup है तो दोस्तों आपने जब भी आप ये word search करोगे भी टेली Prime software का setup हम कैसे install करें तो आपके सारे बहुत सारे link आपके सामने open हो जाएगी website के रूप में और मेरे भी एक friend ने ये word इंग सर्च करी भी टेली Prime का setup कैसे install करें तो उसके सामने काफी सारी जो link आए और उसने एक ऐसे link पे click कर दिया जहां पर उससे काफी information मंगी गई उसमें name पुछा गया, email एडर्स पुछा गया, mobile नमबर पुछा गया और यहां तक की अधार card का नमबर पुछा गया, pen नमबर पुछा गया और bank की detail भी उससे मंगी गई तो दोस्तों उसने friend ने मेरे को call किया और उसने पुछा भी यह सब कुछ information मांग रहा है यहां तक की pen नमबर और bank detail भी मेरे से मांग रहा है तो वो जो बाद में पता चला भी वो जो link है वो गिल्कुल fake था हलाकि वो उसकी same वो ही जो website है वो उसने Google से दो गंटे बाद ही delete कर दे थी वहां से हटा दिया था उसने अलाकि उसने जो मेरे friends ने उसका screenshot वो नहीं ले सका अगर screenshot लिया होता तो आपको मैं वो website जो जुरूर दिखा था अगर आप भी ऐसे website पर click करते हो तो आप बिल्कुल बचके रहेगा सावधान रहेगा क्योंकि दोस्तों हम जब भी इंटरनेट से किसी भी software का trial version के लिए कोई setup डाउनलोड करते हैं तो normal information हमारे से मांगी जाती है यानकि name पुछा जाता है email address मांग लिए जाता है mobile number मांग लिए जाता है या आप हमारे software के पुराने user हो या नहीं हो वो तो कितने टाइम से हो या comments के रूप में हमारी राए मांगी जाती है और उसके बाद में जब हम submit पे क्लिक करते हैं तो हम setup के option पर आ जाते हैं तो download करके हमारा अराम से setup जो download हो जाता है तो दोस्तों अगर आपके पास ऐसा कोई link आए या आप कोई किसी भी ब्राउजर में अगर आप यह वर्ड search कर रहे हो भी टेली प्राइम का demo के इस तरीके से download करें और आप ऐसे link पे क्लिक कर रहे हो जहां पे यह bank की detail भी आपसे मांगी जा रही है तो इसका मतलब वो बिल्कुल fake site है वो फर्जी link है तो दोस्तों जब भी इसका original जो setup आएगा वो हमें इस टेली software का जो इसकी official website है original website है टेली solution.com के नाम से इस पर ही हमें मिलेगा तो आप अभी देख सकते हो मैंने टेली solution.com की original website जो open करके रखी भी है और इसमें इसके जो dashboard पर अभी तक टेली prime software से related कोई भी wording नहीं लिखी भी है और जबी मैं इस पर download पर क्लिक करता हूं मैं तो आप देख सकते हो इस download पर जैसे क्लिक करूंगा तो यहां पर केवल टेली.erp9 के जो रिलीज है 6.6.3 का उससे रिलेटरी अभी डाउनलोड के लिए और इस्टालनाओं के लिए मांगा पुछा जा रहा है तो दोस्तों टेली software यह कभी नहीं आपसे information मांगेगा bank detail अधार नंबर और pen नंबर हाँ आपसे normal information जरूर मांग लेगा आपका name आपका mobile number आपका email address या आप हमारे software के पुराने user हो या नहीं हो तो कितने time से हो और उसके बाद आपकी जो comments में आपकी जो राय है वो आप दे सकते हो और उसके बाद में directly आपका जो setup है वो install होना शुरू हो जाता है तो दोस्तों अगर आप ऐसे link पे click करे हो जहाँ पर आपकी bank detail अ सचेत उनको करें सावधान करें विभया आप ऐसे link से दूर रहें और ऐसे जब तक हो सकें क्योंकि ये 9 November 2020 के बाद में ये जो setup हो में कई निकी telly की original website से ही download करना है अगर आपको किसी भी तरीके से telly prime software का setup आपको मिल जाता है तो मैं आपसे request करूंगा आप केवल उस पे trial क करके ही जुरूर देखें अगर आपके पास telly.erp9 software का अगर data है तो आप उस data को अभी जो testing version है उस पे working करके ना देखें यानकि उस data को आप migrate ना कराएं इसमें हो सकता है अभी आपका data का जो नुकसान हो सकता है जब भी हम इसका original जो setup 9 November 2020 के बाद जो हमें मिलेगा उस पे ही हम working करके देखेंगे तो दोस्तों मैं आपसे request करूँगा आप ऐसे फर्जी link से बचें और नहीं ऐसे फर्जी link वो अपने friends के साथ है share करें क्योंकि जो फर्जी link का यह ज्यादा तर website पे available होते नहीं यह कुछ यह गंटों के लिए रहते हैं तो यह बाद में delete हो जाते है तो इसमें आपका नुकसान होने का जो डर है रहता है अगर आपने कर भी लिया तो आप इसमें राम से practice कर सकते हो company create करना laser create करना stock item को create करना या vouchers की entry करना यह सब कुछ आप करके देख सकते हो इसमें कोई problem नहीं है तो दोस्तों यह आज की वीडियो कैसे लगी आप हमें comment क करके जरूर बताना अगर चैनल पर पहली बार आयो तो चैनल को भी आप सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वेल आइकन का बटन प्रेस करके all notification पर भी जरूर क्रिक कर लेना तो दोस्तों मिलते हैं next वीडियो में के ने टोपी के साथ